उसेटी इंडिया इसके बाद राज्य के बड़े अफसरों ने उन्हें गुलदस्ता देकर बढ़ाई दी उन्होंने सबसे पहले 1991 में सराय केला से विधान सभा का उप्चुनाव जीता था इसके बाद वो वहां से लगातार साथ बार विधाय चुने गए और हेमन सोरेन की काबिनेट में उन्हें दूसरी बार मंत्री बनाय गया था लेकिन अब उनके कंधों पर जारखंड के मुख्यमंत्री पद की जिम्मेदारी है चमपाई सोरेन के शपत लेते ही उनके गाव में जश्न शुरू हो गया मतलब दस दिन के अंदर जार्खन की नई सरकार को विधान सवा में बहुमत की परीक्षा पास करनी होगी मुख्यमंत्री चमपाई सुरेन का दावा है कि उनके पास बहुमत के लिए जरूरी विधायकों की संख्या मौजूद है लेकिन शपत गरण के तुरंद बाद ही गटबंधन सरकार के विधायक चार्टर्ड प्लेन से हैदराबाद के लिए रवाना हो गए क्योंकि सूत्रों के मुताबिक जार्खन मुक्ति मोर्चा कॉंग्रेस और आरजेडी को जार्खन में विधायकों की तूट का डर सता रहा है और इसी वज़े से 49 विधायकों को चार्टर्ड प्लेन से हैदराबाद भीज दिया गे राजभवन में शबत ग्रण के बाद रांची के सरकिट हाउस में एक अठा सभी विधायक एरपोर्ट के लिए रवाना हो गए एरपोर्ट पहुंचे विधायकों से रांची छोड़कर हैदराबाद जाने पर मीडिया कर्मियों ने सवाल कि भुड़ी दिर बाद रांची एरपोर्ट पर पहले से ही तैनात एक चार्टर प्लेन में बैठ कर सभी ने हैधराबाद के लिए उड़ान भरी प्लेन के अंदर बैठे विधायकों का एक वीडियो भी सामने आया कटबंदन के विधायकों को लेकर रांची से उड़ा चार्टर प्लेन हैदराबाद के बेगमपेट एरपोर्ट पर उत्रा इसके बाद बसों में भरकर उन्हें अलग-अलग तीन होटेल में पहुचा दिया गए सुत्रों के मुताबिक दो दिन बाद सभी विधायक जार्खन वापस आएंगे और फ्लो टेस्ट में हिस्सा लेंगे और जार्खन विधान सबा में नई सरकार का बहुमत साबित करेंगे हेमन सुरेन की पार्टी जार्खन मुक्ती मोर्चा ने सरकार तो बना ली लेकिन हेमन सुरेन की मुश्किलें बढ़ गई कोट ने उन्हें पांच दिन की E.D. रिमांड पर भेज दिया जबकि कॉंग्रेस ने आरोप लगाया कि BJP ने लोकतंत्र की परंपरा पर प्रहार किया और चुनी हुई सरकार को गिराने की कोशिश की और अब पांच दिनों तक कस्टडी में रख कर उनसे पूष्टाच करेगी क्या जब जाया हो जब करेगी जया है तो पिक रोगए वार प्रूब क्या दोल क्या जब पांच जब आरोगदόं क्या है क्या है यह